Hello everyone, welcome to BeinG Teacher. I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। बिहार शिक्षक भर्ती का एग्ज़ाम आज से सत्रह दिन बाद है और आप लोगों की तैयारी उम्मीद करता हूँ बहुत ही अच्छी चल रही होगी। लेकिन बहुत से बच्चों के कमेंट आ रहे थे, sir S C E R T जो बिहार की S C E R T चलती है, क्या उसका नोट्स हमको मिल सकता है या उसके रिलेटेड हमको कोई बुक्स मिल सकती है? और बहुत से बच्चे बुक्स पूछ रहे थे सर कि मतलब पर्टिकुलर सब्जेक्ट के लिए कौन सी बुक पढ़ें। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले ये बताऊँगा कि अगर आपके पास पर्टिकुलर बुक की एन सी ई आर टी है तो आप उसी को पढ़ें, ठीक है। और अगर आपके पास वो नहीं है तो आप बिहार शिक्षक भर्ती की जो एस सी ई आर टी है मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ, आप लोग उसको पढ़ें। जो मैं डिस्कस करूँगा वो आप सभी के लिए, मतलब वन टू ट्वेल्व तक के जितने भी बच्चे हैं, मतलब one to five P R T के लिए एंड सिक्स टू एट जो जूनियर वाले बच्चे हैं उनके लिए, ninth and tenth T G T वाले and eleventh and twelfth P G T वाले बच्चे। क्योंकि जो मैं बुक डिस्कस करने जा रहा हूँ ये बुक बिहार के लिए स्पेशली है, ठीक है। बिहार को पूरा कवर करती है। बिहार की जो एस सी ई आर टी है उस पूरे एस सी ई आर टी को मैं यहाँ पे डिस्कस करने वाला हूँ। एस सी ई आर टी की बुक लकीली मुझे मिल गई है और इसमें मैंने जो है चीज़ों को हाईलाइट किया है। अभी ये एक ही बुक मैं हाईलाइट कर पाया हूँ, बारह बुक हैं टोटल, पूरी मैराथन टाइप में मिल जाएगी। और यहाँ पे मैंने जो पॉइंट्स हैं, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, उनको हाईलाइट किया हूँ और सिर्फ उन्हीं को यहाँ पे मैं डिस्कस करूँगा। अगर आप लोग खुद से पढ़ेंगे तो आप लोगों को ढूंढना पड़ेगा कौन सा इंपॉर्टेंट है कौन सा नहीं है, और आप पूरी की पूरी बुक पढ़ेंगे। लेकिन यहाँ पे क्या है, आपको सिर्फ हाईलाइटेड चीज़ें ही पढ़नी है और आपको अच्छे से इसको रिवाइज़ भी करना है। यहाँ पे जो पहला पेज, जो पहला चैप्टर है अध्याय वन, वो ये है कि पटना से नाथुला की यात्रा। सिक्किम की राजधानी जो गंगटोक है वहाँ पे कुछ बच्चे जो हैं वो निकलने की तैयारी कर रहे हैं कि आठ नवंबर दो हज़ार दस की ठंड रात, ठंड भरी काली रात, ठंड से कांपते ठिठुरते लोग पटना जंक्शन पर मित्रों के साथ रेलगाड़ी की प्रतीक्षा। तो गंतव्य क्या है? सिक्किम का राजधानी गंगटोक। न्यू जलपाईगुड़ी रेलवे स्टेशन पर अगली सुबह उतरे। पहला पड़ाव था सिक्किम जाने के मार्ग में स्थित दार्जिलिंग। दार्जिलिंग क्या है? पश्चिम बंगाल का राज्य है और सुंदर पर्वतीय स्थल है। टाइगर हिल पर खड़े होकर सुबह सुबह सालों भर बर्फ से ढकी रहने वाली कंचनजंगा की सतरंगी बदलती चोटी को देखना अद्भुत था। तो मतलब कहाँ से देखा है ये? पश्चिम बंगाल का जो दार्जिलिंग एरिया है वहाँ से देखा है कंचनजंगा की चोटियों को, ठीक है। तो सतरंगी चोटियाँ हैं यहाँ पे कहा है। नेक्स्ट है कि या जहाँ दार्जिलिंग का चाय बागान चिड़ियाघर ने लुभाया, वहीं नेचुरल हिस्ट्री म्यूजियम, ठीक है, याद रखना नेचुरल हिस्ट्री म्यूजियम अजायब घर जिसको हम कहते हैं, Lloyd botanical garden, zoological park, ये तीनों कहाँ पे हैं? दार्जिलिंग में है। जो रोपवे होता है, रोपवे क्या होता है यहाँ पे? रोपवे में एक तरीके से दो रस्सियाँ होती हैं, लेफ्ट राइट आप इसको देख सकते हैं, ये रोपवे होता है। यहाँ पे एक तरफ इधर से रस्सी बंधी होती है, उधर जो मतलब एक तरीके से कह सकते हैं हवाई मार्ग होता है, रस्सियों से करने वाली यात्रा। तो हालांकि वो रस्सियाँ लोहे की होती हैं। रोपवे पर सवार होकर बादलों के बीच से गुजरते हुए चाय बागान को देखना बड़ा आनंददायक रहा। अब यहाँ से हम हिमालय पर्वतारोहण संस्थान के लिए रवाना हो गए। तो हिमालय पर्वतारोहण संस्थान कहाँ पे है? दार्जिलिंग में है।
हिमालय पर्वतारोहण संस्थान जो है वो चिड़ियाघर के नज़दीक था। यहाँ भारत के गौरव तेंजिंग नोर्गे की आदमकद मूर्ति लगी हुई है। यहाँ का जो एवरेस्ट म्यूजियम है एक रोमांचक यादगार है। यहाँ अब जो तेंजिंग नोर्गे हैं उनके बारे में बात करेंगे। पर्वतारोहियों के साथ तेंजिंग 20 साल की उम्र से ही कुली के रूप में जाने जाते हैं, क्योंकि पूछ सकता है ना कि तेंजिंग नोर्गे कौन थे, कहाँ रहते थे और उनका जन्म कहाँ हुआ था, क्योंकि बेसिक क्वेश्चंस हैं, आप लोगों को लगेगा बहुत ईजी हैं, लेकिन कभी-कभी ईजी क्वेश्चंस ही हम नहीं कर पाते हैं और जब हम उनको नहीं कर पाते हैं तो सिलेक्शन एक तरीके से हमारा फिर होता भी नहीं है। ठीक है, क्योंकि जो क्वेश्चंस नहीं आते हैं हमको वो सभी को नहीं आते होंगे, लेकिन अगर ईजी क्वेश्चंस हमको नहीं आ रहे हैं तो फिर हम अपना सिलेक्शन एक तरीके से खुद ही ब्रेक कर रहे हैं। तो यहाँ पे कुली के रूप में जाने जाते थे। तेंजिंग यूँ तो भारत के मूल निवासी बन गए। उनका जन्म कहाँ हुआ था? तिब्बत में, और बचपन के दिन जो है उन्होंने नेपाल में बिताए थे। पढ़ना लिखना बिल्कुल नहीं आता था उन्हें, लेकिन देश विदेश के पर्वतारोहियों के साथ में वे कई भाषाओं के रूप में बातचीत कर लेते थे। सन उन्नीस सौ तिरपन में तेंजिंग नोर्गे सर एडमंड हिलेरी के साथ हिमालय पर्वता संग हिमालय पर्वत श्रृंखला के सबसे ऊंचे शिखर एवरेस्ट, जो कि 8,848 मीटर ऊंचा है, उस पर चढ़े और विजय प्राप्त करी। हिमालय हिमालय पर्वतारोहण संस्थान ने हम लोगों में हम लोगों ने काफ़ी समय गुजारा और पर्वतारोहण के बारे में जानकारी प्राप्त की। इस संस्थान को माउंट एवरेस्ट पर विजय की खुशी में सन उन्नीस सौ चौवन में स्थापित किया गया था। कहाँ स्थापित किया गया था? दार्जिलिंग में स्थापित किया गया था। व्यक्ति जो वहीं का रहने वाला हो एवं पर्वतों पर चढ़ने में पारंगत हो, कुली तथा गाइड के रूप में चलता हो, ऐसे गाइड को दार्जिलिंग में हम क्या कहते थे? सिरदार कहते हैं। ऐसे गाइड को हम क्या कहते हैं? सिरदार कहते हैं। फिर यहाँ पे हम देखेंगे कि आ, कैसे हम जब चढ़ते हैं तो कौन-कौन सी कठिनाइयाँ आती हैं। बारिश, आंधी, तूफान, अत्यधिक ठंड और ऑक्सीजन की कमी का मुकाबला करना पड़ता है। जब हम ऊंचाई पे जाते हैं तो वहाँ पे ऑक्सीजन जो है वो कम होती जाती है। यहाँ पे विशेष प्रकार के जूते पहनते हैं हम और ऑक्सीजन के सिलेंडर भी लेके जाते हैं। ये तेंजिंग नोर्गे हैं और एडमंड हिलेरी हैं। फिर आते हैं यहाँ पे बर्फ़ के बीच सोने के लिए हम क्या करते हैं, एक विशेष प्रकार के जो स्लीपिंग बैग हैं उनको लेकर के सोते हैं। जब हम चढ़ाई करते हैं तब की बात है। चढ़ाई करते समय रस्सी, कुल्हाड़ी, कुदाल के सहारे चढ़ाई करवाई जा रही थी। ओके, अब यहाँ पे ये पूछा सकता है कि बिहार के पर्वतारोही, हाल फिलहाल में बिहार के पर्वतारोही कौन है जिन्होंने माउंट एवरेस्ट की चोटी पर विजय प्राप्त करी। तो ये क्वेश्चन बनता है यहाँ पे कि जो श्रीमती निरुपमा अग्रवाल हैं, उन्होंने बिहार की जो निरुपमा अग्रवाल हैं उन्होंने माउंट एवरेस्ट की चोटी पर विजय प्राप्त की है। गंगटोक समुद्र तल से कितने फीट की ऊंचाई पर है और सिक्किम राज्य की राजधानी? तो 6000 फीट की ऊंचाई है गंगटोक और सिक्किम राज्य की राजधानी है। शाम के समय महात्मा गांधी सड़क का क्या था? अद्भुत नज़ारा था। फिर यहाँ पे सिक्किम पहाड़ों और घाटियों से भरा एक छोटा राज्य है। तीस्ता यहाँ की मुख्य नदी है। ओके, यहाँ लेपचा, नेपाली और भूटिया तीन जो जनजातियां हैं, तीन जो जातियां हैं वो निवास करती हैं। औरतें रंगीन कपड़े एवं मनकों से युक्त सोने के आभूषण पहनना पसंद करती हैं। अब यहाँ पे रूमटेक मोनेस्ट्री जो है, रूमटेक मोनेस्ट्री कर्मापा, ये बौद्ध धर्म गुरु का यहाँ पे निवास है और यह बौद्ध धर्म का दर्शनीय स्थल भी है। गंगटोक से लगभग बावन किलोमीटर दूर समुद्र तल से लगभग 14,500 फीट की ऊंचाई पर स्थित नाथुला घूमने गए। तो यहाँ पूछ सकता है कि कितनी फीट जो है ऊंचे है वहाँ पे समुद्र तल से नाथुला, तो नाथुला कितने फीट ऊंचा है? 14,500। और यहाँ पर भारत और तिब्बत की सीमा पर स्थित है। यह किसकी सीमा पर स्थित है? भारत और तिब्बत। ये देखिए for China India border. Okay, फिर आखिर नाथुला आ गया। बिछी हुई बर्फ़ की चादरों के बीच हम सभी खड़े थे। तो नाथुला में क्या है, मतलब बिछी हुई बर्फ़ की चादरें हैं। नाथुला का रास्ता प्राचीन काल में सिल्क मार्ग के नाम से जाना जाता था। तो नाथुला को हम प्राचीन काल में किसके नाम से जानते थे? सिल्क मार्ग। चीन के यात्री इसी कठिन मार्ग से चलकर विक्रमशिला, पाटलिपुत्र, नालंदा और बोध गया तक आते थे। और जो बोध गया जानते हैं ना, नालंदा, नालंदा विश्वविद्यालय, तो यहाँ आते थे और अपनी पढ़ाई यहाँ पढ़ने के लिए आते थे। अब हम जो है चैप्टर टू देखते हैं। चैप्टर टू खेल। खो खो जो जो है वो खेलने का जो एक खेल है। हाँ, तो यहाँ पे कुश्ती को जो है एक तरीके से व्यायाम बताया है और हष्टपुष्ट रहने का एक तरीका बताया है। मार्शल आर्ट, मार्शल आर्ट क्या है? एक युद्ध कला है। चाहे भारत में गुरु शिष्य परंपरा से कुश्ती हो या जापान का सुमो, सिख समुदाय का गतका तथा आज के समय में जूडो कराटे, ये सभी क्या हैं? मार्शल आर्ट हैं। ओके, अब हम गतका के बारे में जान लेते हैं। गतका क्या होता है? गतका क्या है? एक मार्शल आर्ट है। ओके, गतका एक मार्शल आर्ट है। यह सिख धर्म से जुड़ा हुआ है। गुरु गोविंद सिंह ने सिख समुदाय को सैन्य रूप दिया था। गुरु गोविंद सिंह ने सिख समुदाय को सैन्य रूप दिया था। उसी दौरान गतका खेला जाता था। गतका सिखों के एक सैन्य रूप का हिस्सा है या आत्मरक्षा के लिए सीखा जाता है। सिख समुदाय के लोग वैसाखी तथा गुरु गोविंद सिंह की जयंती के मौके पर इस खेल को हिंदू और मुस्लिम समुदाय के लोग भी खेलते हैं। गुरु गोविंद सिंह जी के मौके पर क्या है, खेलते हैं। और इस खेल को कौन कौन से लोग खेलते हैं? हिंदू और मुस्लिम समुदाय के लोग भी खेलते हैं। अब हम आते हैं चैप्टर थ्री पे। चैप्टर थ्री क्या है? बीजों का बिखरना। जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर वर्धमान महावीर के मंदिर का दर्शन करने जमुई जिला के सिकंदरा प्रखंड स्थित लछुआड़ गांव आए थे। ठीक है, इसे जैनियों का एक समूह भगवान महावीर की जन्मस्थली मानता है। अब यहाँ पे कह रहे हैं चटक कर बिखरने वाले बीज सरसों के दानों की तरह छोटे छोटे और गोलाकार होते हैं। कुछ पौधों के जो बीज होते हैं सरसों के दाने की तरह छोटे छोटे और गोलाकार होते हैं। फलियों के सूख कर फटने के बाद बिखर आते हैं। हर सिंगार गुल मेहंदी के बीच पटक कर या चटक कर बिखरते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट है, कौन कौन से जो बीज हैं चटक कर और फटक कर जो है वो बिखरते हैं। फिर यहाँ पे हवा में उड़ने वाले बीज, तो हवा में उड़ने वाले बीज कौन से हैं?
पंख की तरह पतली झिल्ली होती है, ये हवा में उड़कर दूर दूर पहुंच जाते हैं। पास के बीज जो हैं ये ऐसे होते हैं। फिर पानी में तैरकर बिखरने वाले फल। पानी में तैरकर बिखरने वाले फल कौन है? ऐसे फल हल्के एवं पानी में तैरने वाले होते हैं। कमल एवं कुमुदनी के जो पौधे के फल हैं पानी में बहते हुए एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचते हैं। फल के सड़ गल जाने से बीज बिखर जाते हैं। तो कौन कौन से हैं? कमल और कुमुदनी के जो पौधे के जो बीज हैं ना, वो पानी में बहते हुए एक स्थान से दूसरे स्थान पहुंच जाते हैं। तो यहाँ पे गोखरू की तरह कांटेदार बीज या कुछ घास के बीज पशुओं के शरीर से चिपक कर एक स्थान से दूसरे स्थान चले जाते हैं। तो कौन से बीज यहाँ पे होते हैं? गोखरू की तरह, ठीक है, गोखरू की तरह कांटेदार बीज या कुछ घास के बीज। तो गोखरू का जो बीज होता है ये जानवरों से चिपट कर जो है एक स्थान से दूसरे स्थान चला जाता है। कुछ बीज चिपचिपे होते हैं। लसोड़ा के बीज को छूकर देखिए जिनका बिखरना पक्षियों के द्वारा होता है। तो कौन से बीज पक्षियों के द्वारा बिखरते हैं? लसोड़ा के बीज। ओके, फिर मल मतलब बीट के साथ ये बीज बाहर निकल आते हैं। ये जहाँ गिरते हैं वही अनुकूल परिस्थितियों में अंकुरित होते जाते हैं। तो इस चीज़ को भी ध्यान रखना है। पौधों की प्रजातियों को हजारों वर्षों से बचाकर रखने में सहायक रहा है। बीजों का बिखरना न केवल पौधों की प्रजातियों को हजारों वर्षों से बचाकर रखने में सहायक रहा है, बल्कि इससे अलग अलग जगहों पर रहने वाले मनुष्यों को भी उपयोगी फल फूल व पौधे मिलते रहे हैं। नेक्स्ट चैप्टर है मेरा बगीचा। तो राजस्थान के लक्ष्मणगढ़ में, तो राजस्थान में लक्ष्मणगढ़ पड़ता है। ओके, तितलियों की सत्रह प्रजातियां तथा पक्षियों की सत्तासी प्रजातियां यहाँ पे पढ़ाई गई हैं। तो यहाँ से पूछा सकता है कि मेरा बगीचा में कितनी प्रजातियों की बात कही गई है और पक्षियों की कितनी प्रजातियों की बात वहाँ पे की गई। तो ऐसे क्वेश्चन यहाँ पे पूछा जा सकता है। लोग जानते हैं कि हर्बेरियम कैसे बनाते हैं, ठीक है। हर्बेरियम के लिए इकट्ठा किए गए पौधों के बारे में मैं भूल गया था। मैंने देखा कि सारी पत्तियाँ सिकुड़ गई हैं, सारे पौधे भी सूख गए हैं और कुछ फूल भी सिकुड़ गए हैं। माँ को बताने पर उन्होंने कहा, बेटा एक एक पौधे को अखबार के मोड़ के अंदर तह लगाकर रखना होता है, फिर इस पर वजन रखकर कुछ दिनों के लिए छोड़ देना होता है। पौधे सूखते हैं मगर सिकुड़ते नहीं। इसका मतलब एल्बम तैयार कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हर्बेरियम कैसे बनाते हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं कि क्या-क्या करना होता है। इससे भी क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, क्योंकि इस बार के जो क्वेश्चंस हैं वो कहते हैं ना कि इस बार आयोग ने कहा भी था कि क्वेश्चंस जो हैं वो बिहेवियरल क्वेश्चन पूछे जाएंगे, व्यवहारिक क्वेश्चन पूछे जाएंगे इस बार। अब यहाँ पे हम देख सकते हैं कि बबूल और कैक्टस तो मरुभूमि के पौधे हैं, लेकिन ये कोलकाता, दिल्ली और गंगटोक में भी पाए जाते हैं। तो ऐसा नहीं सिर्फ ये मरुभूमि में पाए जाते हैं, ये और भी जगहों पे पाए जाते हैं, जैसे कोलकाता में, दिल्ली में, गंगटोक में, मतलब और भी जगह। ऐसा नहीं कि सिर्फ तीन जगह ही पाए जाते हैं, ये हर जगह पाए जाते हैं। अगर आप चाहते हैं तो, अगर आप उनको लगाते हैं तो ये हर जगह पाए जाते हैं। नेक्स्ट चैप्टर हमारा ऐतिहासिक स्मारक। ओके, तो यहाँ पे जो भी IMPORTANT POINTS हैं वो हम देख लेते हैं। नालंदा खंडहर कहते हैं, नालंदा है ये पहले नालंदा विश्वविद्यालय होता था, लेकिन यहाँ प्राचीन काल में एक विशाल विश्वविद्यालय था। नालंदा विश्वविद्यालय संसार का प्रथम आवासीय विश्वविद्यालय था। आवासीय मतलब यहाँ पे लोग आकर के रहते भी थे।
गुप्त सम्राट कुमार गुप्त के संरक्षण में इसकी स्थापना पाँचवीं शताब्दी में हुई थी। ओके, इसमें दस हज़ार से अधिक छात्र और लगभग दो हज़ार शिक्षक थे। इस ज्ञान केंद्र ने विश्व के कोने कोने से विद्वानों और छात्रों को आकर्षित किया। यहाँ कोरिया, जापान, चीन, तिब्बत, इंडोनेशिया तथा तुर्की आदि के देशों से पढ़ने पढ़ाने वाले लोग आते थे। तो इस चीज़ को ध्यान रखना कहाँ कहाँ से ये लोग आते थे। नेक्स्ट, कि आठवीं से बारहवीं शताब्दी के बीच इसका उत्कर्ष काल था। ठीक है, चीनी यात्री ह्वेनसांग यहाँ आकर पढ़े तथा पढ़ाए। बारहवीं शताब्दी के अंत तक इस विश्व प्रसिद्ध ज्ञान केंद्र का अंत हो गया। तो आठवीं शताब्दी सॉरी पाँचवीं शताब्दी से लेकर के बारहवीं शताब्दी तक ये आपका नालंदा विश्वविद्यालय रहा है। फिर आठ आठ अलग प्रांगण तथा दस मंदिर थे जिनमें अनेक ध्यान केंद्र थे। पुस्तकालय क्षेत्र धर्मगंज कहलाता था। आप पूछ सकते हैं कि पुस्तकालय क्षेत्र को किस नाम से जानते थे। तीन पुस्तकालय थे, रत्नदधि, रत्न रंजक और रत्न सागर। तो यहाँ पे पुस्तकालय के नामों के बारे में पूछा जा सकता है। इसके प्रवेश द्वार पर चार द्वार पंडित होते थे जो प्रवेश परीक्षा लेकर विश्वविद्यालय में प्रवेश देते थे। प्रवेश परीक्षा भी तब भी होती थी और प्रवेश परीक्षा लेकर के विश्वविद्यालय में तभी प्रवेश दिया जाता था। नए सिरे से पुनर्जीवित करने का प्रयास हो रहा है। कार्य पूर्व राष्ट्रपति प्रधानमंत्री सॉरी पूर्व राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कलाम के मार्गदर्शन में आरंभ हुआ है। नोबेल पुरस्कार से सम्मानित भारत रत्न डॉक्टर अमर्त्य सेन एवं अन्य विशेषज्ञों की देखरेख में चल रहा है। तो इसको हम क्या कर रहे हैं, फिर से इसको पुनर्जीवित करने का प्रयास कर रहे हैं। जैसे आप देख सकते हैं ये शिल्प लिखा हुआ है, इसमें पूरा नालंदा का पूरा इतिहास दिया हुआ है। ठीक है, बिहार के स्मारक, चाहे मगध की राजधानी गिरिव्रज राजगीर हो या पाटलिपुत्र वर्तमान में पटना कहते हैं, नालंदा में नालंदा विश्वविद्यालय हो, भागलपुर स्थित विक्रमशिला विश्वविद्यालय हो, बोध गया महात्मा गांधी महात्मा बुद्ध के लिए विख्यात है। तो वैशाली भगवान महावीर की जन्मस्थली के लिए। बिहार में सिखों के अंतिम गुरु गुरु गोविंद सिंह का जन्मस्थान पटना साहिब है और सूफी संतों का केंद्र भी यही राज्य रहा है। प्राचीन काल में सम्राट अशोक का राज्य भी रहा है और उसने जनकल्याणी जन कल्याणकारी संदेशों के साथ अनेक स्तंभ बनवाए जो आज भी नंदनगढ़ लौरिया तथा कोल्हुआ में देखे जा सकते हैं। मोतिहारी के केसरिया में विश्व का सबसे ऊंचा तथा बड़ा बौद्ध स्तूप है। तो कहाँ पे है? मोतिहारी के केसरिया में। ये सारे जो आपको सिटी और शहर और जो स्तूप और जो स्तंभ बताए जा रहे हैं, इन्हीं को आपको ध्यान में रखना है। यही बेसिक क्वेश्चन और यही कुछ क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। ओके, फिर आता है पटना संग्रहालय दर्शनीय है। तो पटना का गोलघर अद्वितीय है। तो पटना में क्या है? संग्रहालय है। और जो गोलघर है वो कहाँ पे है? पटना में है। ओके, ये आप देख सकते हैं केसरिया का स्तूप, वैशाली का स्तूप और अशोक स्तंभ। फिर पटना का गोलघर ये है। औरंगाबाद का देव सूर्य मंदिर तथा पावापुरी का जल मंदिर जो है ये भी अद्भुत है। तो ये देव सूर्य मंदिर है और ये जल मंदिर है।
फिर नेक्स्ट है कि क्या आप जानते हैं कि नालंदा विश्वविद्यालय के निर्माण में ईंट, पत्थर आदि का इस्तेमाल किया गया था? उस समय सीमेंट की जगह सुर्खी, चूना, उड़द की दाल, छोवा तथा गोंद का इस्तेमाल किया जाता था। ठीक है, तो पहले जो है दालों का और चूने का प्रयोग और सुर्खी का और छोवा तथा गोंद का भी प्रयोग पहले किया जाता था, तो उससे जो है पूरी ये बिल्डिंग बनाई गई थी। नेक्स्ट टॉपिक है सिंचाई के साधन। तो सिंचाई के साधन में हमने यहाँ पे हाईलाइट किया है कि पौधों को फलने फूलने एवं बढ़ने के लिए पानी की आवश्यकता पड़ती है। ठीक है, धान के बीज वर्षा के मौसम में बोए जाते हैं। निश्चित अंतराल पर खेतों को विभिन्न साधनों की सहायता से पानी उपलब्ध कराना सिंचाई कहलाता है। तो ये आप लोग देख सकते हैं कि सिंचाई के साधन होते हैं। रहट, रहट में इस तरीके से पानी जो है निकाला जाता था। फिर नेक्स्ट है नलकूप। नलकूप जो है आज की टेक्निक है और जो नहर है ये बहुत ही पुरानी टेक्निक चलती आ रही है। ये आप देख सकते हैं, ये इस तरीके से भी पानी जो है पहले आता था। नलकूप की अगर हम बात करें तो परंपरागत रूप से नदियों, तालाबों व कुओं से सिंचाई करते थे, लेकिन अभी जो जितनी क्योंकि पानी की आवश्यकता है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है, तो इसीलिए ज़रूरत सिंचाई के अन्य साधनों का भी आविष्कार किया गया, जैसे नलकूप जैसे सिंचाई जो है, नलकूप जैसे सिंचाई नए साधन जो है वो खोजे गए। जितना खाओ उतना पकाओ, नेक्स्ट टॉपिक है। तो यहाँ पे खाने की बात कही गई है कि खाना बहुत दिन तक अगर रखते हैं तो ख़राब हो जाता है, विषाक्त हो जाता है और गर्मी में खाना हो जाता है, बहुत ज़्यादा दिनों तक नहीं रखना चाहिए। भोजन ज़्यादा समय तक बासी पड़ा रहता है तो ख़राब हो जाता है, उसमें रंग और गंध में अंतर आने लगता है। एंड यहाँ पे फिर नेक्स्ट बात कही गई कि खाने को अगर बच गया है तो फिर भी बच जाए तो उसको ठंडी जगह या फ्रिज में रखना चाहिए। और यहाँ पे कहा गया कि पानी को जैसे जब किसी भी खाद्य पदार्थ को अगर हमें लंबे समय तक रखना है तो उसमें पानी का जो अंश है उसे निकाल देना चाहिए, जैसे कि हमारा अचार मुरब्बा जो है ये इसीलिए बहुत दिनों तक ये सुरक्षित रहते हैं। ओके, अब हम आते हैं रास की जंग मलेरिया के संग। मतलब मलेरिया एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलने वाली संक्रामक बीमारी है। यह बीमारी मच्छरों के काटने से होती है। मच्छर मलेरिया के जीवों के वाहक हैं, उनके द्वारा ही मलेरिया के कीटाणु फैलते हैं। ठीक है, हालांकि ये जानने में वर्षों लग गए, लेकिन स्वतंत्रता के पूर्व भारत में एक महान चिकित्सक हुए रोनाल्ड रॉस। इनके अथक प्रयत्न से ही हम मलेरिया के बारे में परिचित हो पाए। रॉस का जन्म जो है भारत के उत्तराखंड राज्य के अल्मोड़ा नामक शहर में हुआ था। नयन की जो पत्तियां हैं एकमात्र इसका इलाज थी। इसको कैसे हमको दूर करना है, जो घर के आसपास जो पानी है उसको हम जमा ना होने दें। एंड अपनी जंग मलेरिया के संग में रॉस ने इस संभावना विचार करते हुए अपनी जंग मलेरिया के संग टीम या कह सकते हैं कि एक वाक्य शुरू किया था। और उन्होंने कहा था कि सबसे ज़्यादा मदद उनके कर्मचारी अब्दुल एवं एक मलेरिया के मरीज हुसैन खान ने की। उन्हें फलों का जूस, दाल, सब्जी आदि पोषक खाना खिलाते थे। ठीक है, जिनको मतलब मलेरिया होता था। जो मादा एनाफिलीज मच्छर होता था उसी के काटने से मलेरिया फैलता था।
और मादा एनाफिलीज मच्छर से मलेरिया के कीटाणुओं का एक मनुष्य से शरीर से दूसरे मनुष्य तक पहुंचाती थी। नेक्स्ट चैप्टर है हवा के खेल। इसमें अगर हम पारदर्शक के बारे में जानें कि पारदर्शक क्या होता है, तो जिसके आर पार देखा जा सकता है, जैसे कांच या प्लास्टिक। अब नेक्स्ट टॉपिक है हमारा राज्य हमारा जिला, ठीक है। तो हमारा राज्य हमारा जिला, हम आप मैप देख रहे हैं, ये बिहार का मैप है। अब जो ये आप देख रहे हैं ये लाइन, ये लाइन जो है ये अंतर्राष्ट्रीय लाइन है, मतलब ये नेपाल से अटैच्ड है, ओके। और ये जो डिस्ट्रिक्ट हैं सारे के सारे आप देख सकते हैं, ये सारे डिस्ट्रिक्ट हैं और इन्हीं डिस्ट्रिक्ट में आप ये इधर देख सकते हैं, इधर झारखंड है, इधर उत्तर प्रदेश है और इधर पश्चिम बंगाल है। तो आप इस डिस्ट्रिक्ट को, जो मैप को है अच्छे से आप देख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए और देख लीजिए कौन सा जो आपका डिस्ट्रिक्ट है वो कहाँ पे पड़ता है। यहाँ पे देख लेते हैं कि बरसात में लगाई जाने वाली फसलों को हम क्या कहते हैं, खरीफ फसल कहते हैं, जबकि सर्दी में लगने वाली फसलें रबी की फसल कहलाते हैं। इसी प्रकार गर्मी में लगाई जाने वाली फसलों को हम जायद फसल कहते हैं। अब यहाँ पे अगर हम बिहार की फसलों के बारे में जानें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये एक दिया हुआ है संकेत। संकेत में आप देख सकते हैं अगर ये दिया हो तो केला है, ये दिया हो तो मखाना है, ये दिया हो तो गेहूँ है, यहाँ पे मक्का है, ये दिया हो तो गेहूँ है, फिर यहाँ पे धान है, चना है और प्याज है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जमुई में क्या होता है, जमुई में प्याज होता है और शेखपुरा में प्याज होता है, नवादा में गेहूँ होता है, गया में गेहूँ होता है और रोहतास में क्या होता है, धान होता है, ठीक है। भागलपुर में भी धान होता है। कटिहार में क्या होता है, कटिहार में यहाँ पे I think मक्का होता है, ओके, यहाँ पे कटिहार में मक्का होता है। वैशाली में यहाँ पे केला होता है, यहाँ पे मधुबनी और दरभंगा में क्या पाया जाता है, यहाँ पे मखाना पाया जाता है। अब हम अभ्यारण्य देखते हैं कि अभ्यारण्य क्या होते हैं। जंगली जानवरों की सुरक्षा के लिए कई दिनों कई जंगलों के विशेष हिस्सों को सरकार ने लोगों के दखल से बचाया और उन्हें अभ्यारण्य का रूप दे दिया गया। ऐसे अभ्यारण्य बिहार में पश्चिम चंपारण तथा बेगूसराय में पाए जाते हैं। अब यहाँ पे बताया गया है कि जो अभ्यारण्य है उसमें कई तरह के जो जीव जंतु रहते हैं और वहाँ पे भोजन और आवास आदि के लिए एक दूसरे पर निर्भर करते हैं, लेकिन जैसे जैसे जंगल खत्म होते जा रहे हैं वहाँ के जीव जंतु भी जो हैं वो कम होते जा रहे हैं और कई जीव जंतु जो हैं एक तरीके से विलुप्ति की कगार पे हैं। उदाहरण के लिए तेंदुआ, गुलाबी सिर वाला बत्तख जंगलों से लगभग खत्म ही हो गए हैं। यहाँ पे हम बिश्नोई जनजाति के बारे में जान लेते हैं। हालांकि जिस इस किताब में जो जो दिया है वो सब इंपॉर्टेंट है, लेकिन उसमें जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो हम आपके साथ में डिस्कस कर रहे हैं। बिश्नोई राजस्थान की एक जनजाति है। बिश्नोई का अर्थ होता है उनतीस, ठीक है। उनके गुरु जम्भाजी के कहे के अनुसार बिश्नोई लोगों ने उनतीस बातों को अपनाया जिनमें जीव जंतुओं की देखभाल करना बहुत प्रमुख था, ठीक है। ये प्रकृति प्रेमी होते हैं। वन्य तथा वन्य प्राणियों की रक्षा करते करते ये अपनी जान तक दे सकते हैं। ये जलावन के लिए हरे भरे पेड़ों को काट कर इस्तेमाल में नहीं लाते हैं, सिर्फ सूखी घास, सूखी लकड़ियों को जलावन के लिए इस्तेमाल करते हैं। इनके इलाके में कई जानवर जैसे चिंकारा, धारीदार हिरण, सांभर तथा काले सांड आज़ाद घूमते देखे जा सकते हैं। बिश्नोई लोग जंतुओं का न शिकार करते हैं और न करने देते हैं।
नेक्स्ट चैप्टर है मान गए लोहा। ओके, इसमें हम देखते हैं जो भी IMPORTANT POINT होते हैं। विश्व विकलांगता दिवस तीन दिसंबर 2012 से स्टार्ट हुआ था यहाँ पे, और तीन दिसंबर को विश्व विकलांगता दिवस मनाया जाता है। ब्रेल लिपि क्या होता है? ब्रेल लिपि एक खड़े आयताकार स्लेट में छह बिंदुओं को उभार कर लिखा जाता है। नेत्रहीन बच्चे इन उभरे बिंदुओं को उंगलियों के स्पर्श से समझ जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे खुरदुरे जो होते हैं, खुरदुरे पार्ट को यहाँ पे उभारा जाता है। नेक्स्ट चैप्टर है खेल खेल में। पक्षियों को देखना, पहचानना, उनका अवलोकन करना बहुत ही दिलचस्प अनुभव है, जैसे आकार, रंग रूप, बोली, आदतें, भोजन आदि। ठीक है, इस शौक को पक्षी की पक्षी की दुनिया में ताक झांक या बर्ड वॉचिंग कहते हैं। तो बर्ड वॉचिंग किसे कहते हैं? पक्षियों के बारे में जानना, अवलोकन करना, उनको पहचानना, तो उसको हम क्या कहते हैं? बर्ड वॉचिंग कहते हैं। फिर कुछ पक्षियाँ हैं, उनके बारे में जान लेते हैं कि खंजन क्या होती है। खंजन की लंबाई लगभग इक्कीस सेंटीमीटर होती है, गौरैया से थोड़ी बड़ी होती है। पीठ और सिर का रंग नर में काला और मादा में जो है क्या होता है, धूसर होता है। पेट वाला भाग जो है वो सफ़ेद होता है। पूंछ के बीच में काली पट्टी और दोनों किनारों पर सफ़ेद पट्टी होती है। आंखों के ऊपर सफ़ेद भौं जैसी पट्टी होती है। पूंछ क्या होती है? लंबी पतली आयताकार होती है। चोंच पतली और छोटी और नुकीली होती है। फिर यहाँ पे आवाज़ क्या होती है? आवाज़ टिजीट टिजीट करके जो है आवाज़ होती है। प्रजनन काल में नर सुरीला गीत गाता रहता है। भोजन क्या कीड़े मकोड़े जो है खाते हैं। आवास मुख्यतः ज़मीन पर है। आमतौर पर नदी के किनारे, किसी तालाब या पानी से भरे खेत के किनारे बैठा देखा जा सकता है। अन्य जानकारी में क्या है? अधिकतर जोड़ी में दिखता है। पानी के किनारे बैठकर लगातार पूंछ हिलाते हुए भोजन करता है। नर और मादा में अंतर रंग के आधार पर कह सकते हैं, मतलब रंग के आधार पर जो है अंतर हम कर सकते हैं। नेक्स्ट चैप्टर है अध्याय तेरह। अब यहाँ पे हो सकता है ये भी पूछ लें कि अध्याय तेरह के चैप्टर का नाम क्या है, तो यहाँ पे आप ये भी थोड़ा सा ध्यान रखिएगा कि पानी और हम जो है अध्याय तेरह का नाम है। पानी कहाँ कहाँ से आता है, यहाँ पे बात कर रहे हैं। मयंक पानी कहाँ से लाता है, सीमा पानी कहाँ से लाती है और मैरी जो है पानी कहाँ से लाती है। तो मयंक जो है उसके नल में पानी आता है और सीमा जो है कुएं से पानी भरती है और यहाँ पे मैरी जो है यहाँ पे इनके यहाँ तो दिन भर पानी आता है, टंकी से पानी यहाँ पे इनके यहाँ दिन भर आता रहता है। फिर अगर हम रामू की बात करें तो रामू मेरे यहाँ हैंडपम्प लगा है, लेकिन उसका पानी जो है वो खारा आता है, कपड़े भी साफ़ नहीं होते हैं। अकरम के यहाँ मेरे यहाँ पानी आधे घंटे के लिए आता है और हम लोग दिन भर उसी पानी को मतलब इस्तेमाल के लिए टंकी में भर कर रख लेते हैं। जो सलमा है ये पानी भर के लेके आती है, नहर से पानी भर के लेके आती है, तभी पानी यूज करती हैं। अब यहाँ पानी की मतलब अगर नहीं होगा तो पानी के बिना हम ज़िंदा नहीं रह सकते हैं, फसल भी नहीं हो पाएगी, इसके बारे में बात कहा है। और कहा है कि अगर एक गांव है वहाँ पे बाढ़ आ जाती है तो जो वहाँ मिट्टियों के घर होते हैं वहाँ पे वो ढह जाते हैं। बाढ़ आती कैसे है? छोटी छोटी नदियों का जल जो है बड़ी नदियों में जाता है और बड़ी नदियों का पानी सामान्यतः बहकर समुद्र में जाता है, लेकिन कभी-कभी नदी में अत्यधिक पानी आ जाता है और वह किनारों को तोड़ करके फांददार चारों ओर फैल जाता है। मतलब वो दाएं बाएं पानी, जैसे कह सकते हैं ना कि जो कोसी नदी है बिहार की, वो एक तरीके से वहाँ का अभिशाप है, क्योंकि पता नहीं चलता है वो जब बाढ़ आती है तो कहाँ पे किधर मतलब आए दाएं बाएं या कहाँ भी उसका कोई एक रूट नहीं रहता है। ओके, अब 18 अगस्त 2008 की काली अंधेरी रात थी। पूरे उत्तर बिहार और नेपाल की तराई में दो तीन दिनों से बारिश हो रही थी। सभी लोग अपने अपने घर में सोए हुए थे। अचानक शुरू हुआ कि बाढ़ आ गई, बाढ़ आ गई। ये देखिए बाढ़ का जो है ये दृश्य है, ठीक है, ये बाढ़ का दृश्य बिहार 2008 में बाढ़ आई थी। यहाँ पे तकरीबन दो हज़ार दो लाख छत्तीस हज़ार जो है हेक्टेयर में जो फसल खड़ी थी वो नष्ट हो गई थी। तीन लाख से भी ज़्यादा जो घर हैं वो गिर गए थे। लाखों स्कूल, बड़े मकान और तटबंध में जाकर के हमको शरण लेनी पड़ी थी, ठीक है। ये हालात हो गए थे। राहत सामग्री का इंतजार, शिविर में भोजन का वितरण जब 2008 में बाढ़ आई हुई थी। चैप्टर 14 का जो नाम है वो है सूरज एक काम अनेक, ठीक है। तो यहाँ पे हम सूरज के बारे में जानेंगे कि जो सन है वो क्या करता है। ये सौर पट्टिका क्या होती है? सौर पट्टिका जो है दिन में सूरज की रोशनी पड़ती है तो रात में इससे लगा हुआ बल्ब जो है जल उठता है। मतलब एक तरीके से सौर ऊर्जा की यहाँ पे बात की जा रही है। जैसे सौर ऊर्जा है यहाँ पे इसकी बातें कर रहे हैं। तो सौर ऊर्जा का उपयोग कहाँ पे होता है? नॉर्मली सौर ऊर्जा से छोटी बड़ी बैटरियाँ चार्ज की जाती हैं, मोटर गाड़ियाँ चलाई जा रही हैं, कृत्रिम उपग्रह में भी सौर ऊर्जा प्राप्त करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। अब तो रेलगाड़ी चलाने पर भी विचार किया जा रहा है। देखिए सौर ऊर्जा का उपयोग हम मुख्यतः जो है जो पैनल आप देखते हैं ना इनसे करते हैं, और अब इलेक्ट्रिक व्हीकल्स भी आ रहे हैं, ठीक है। तो उसमें भी क्या करते हैं, कुछ गाड़ियों में हम सौर सेल की भी बात करेंगे, जो रेलगाड़ी है उसमें भी हम सौर ऊर्जा के द्वारा उसको चलाने की बात कर रहे हैं। और साथ ही साथ में आपको मेन चीज़ बताएं, मेन चीज़ क्या है, जो हम उपग्रह यहाँ से भेजते हैं ना, उपग्रह कृत्रिम उपग्रह जो हम भेजते हैं वहाँ पे अंतरिक्ष में, तो वहाँ जो उपग्रह होता है जो चारों तरफ चक्कर लगाते हैं, जो वहाँ पे काम करते हैं, तो उन उपग्रह को जो सौर ऊर्जा के द्वारा ही उनको एनर्जी वहाँ पे मिलती है। जैसे चाँद पे हमने कोई उपग्रह भी हाल ही में भेजा था, तो वहाँ पे उसको जो एनर्जी है वो सौर ऊर्जा के द्वारा ही हमको वहाँ पे मिलती है। और उसी के बाद में जब तक वो चार्ज रहता है तब तक वो काम करता है, और जब उसकी बैटरी मतलब ख़त्म हो जाती है तो वो काम करना बंद कर देता है। नेक्स्ट नेक्स्ट चैप्टर है हमारा हमारा जंगल। ओके, तो इसमें कौन कौन सी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो भी देख लेते हैं। वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान जो एक वन्य जीव अभ्यारण्य है, यहाँ मुख्य रूप से बाघ का हम संरक्षण करते हैं। अभ्यारण्य जंगल का वह हिस्सा है जहाँ जंगली जानवर बिना किसी खतरे के खुले घूम सकते हैं। तो अभ्यारण्य किसे कहते हैं? जहाँ पे जंगली जानवर बिना किसी खतरे के घूम सकते हैं। अब हम धरहरा की जो परंपरा है उसके बारे में जानते हैं। धरहरा क्या है? धरहरा एक गांव है जो भागलपुर जिले के नवगछिया प्रखंड में बसा हुआ है। इसने पर्यावरण के प्रति संवेदनशीलता एवं बालिकाओं की सामाजिक महत्ता स्थापित करने में अद्भुत मिसाल कायम की है। उन्होंने बेटियों के जन्म को पर्यावरण संरक्षण का अवसर मान इसे एक उत्सव का रूप दिया है। जब भी किसी के घर में बेटी जन्म लेती है तो उसके विशेष स्थान पर कम से कम, ठीक है, कम से कम दस पौधे लगाते हैं और अपनी बेटी के लगाए हुए वृक्ष को वे बड़े स्नेह और प्यार से सजेते संजोते हैं।
इस बेटी, इससे बेटी और वृक्ष दोनों का एक साथ विकास होता है। जिस तरह से बेटियां सामाजिक बदलाव का माध्यम बनती हैं, स्वस्थ समाज की संरचना में सहायक होती हैं, उसी तरह से वृक्ष विलुप्त होते जंगल को बचाने और बढ़ाने में सहायक होते हैं। इस प्रकार बेटियों और वृक्ष दोनों समाज और परिवार में समृद्धि का वाहक बनते हैं। इतना ही नहीं, बिहार के मुख्यमंत्री भी इस परंपरा से प्रभावित हो उसे प्रोत्साहन देने धरहरा गए थे। तो आइए हम सब संकल्प लें कि हम भी वृक्ष लगाएंगे, अपने गांव को धरहरा जैसा बनाएंगे। तो जो अभी तक हम लोगों ने पढ़ा है उसमें जो भी इम्पोर्टेंट है मैंने आपको समझा दिया है। अब हमारा नेक्स्ट चैप्टर है सिक्सटीन चैप्टर। चलो सर्वे करते हैं। सर्वे में क्या होता है, मतलब यहाँ पे एक तरीके से हम सारी चीज़ों का उपयोग करते हैं और यहाँ पे यातायात के बिना हमारा काम चल ही नहीं रह सकता। जहाँ खाना बनाने के लिए ईंधन के रूप में लकड़ी, केरोसिन तेल, गैस आदि आवश्यकता पड़ती है, वहीं वाहन चलाने के लिए डीजल और पेट्रोल की आवश्यकता पड़ती है। तो यहाँ पे सर्वे करने की बात की जाए तो सर्वे करना, यहाँ पे तीन चार लोगों की टोलियाँ बनाई गई हैं और हर घर, हर दस घर का सर्वे करेंगे और जानकारी प्राप्त करेंगे और उन्हीं दस घरों के आधार पर हम पूरा एक सर्वे करेंगे कि कैसे, कहाँ पे कितनी खपत होती, कहाँ पे कौन कितना यूज करता है। यहाँ पे बंगाल के शुभ कार्यों के समय उलू उलू ध्वनि और शंख ध्वनि करने की प्रथा है। ठीक है, तो यहाँ पे अगर पूछा, क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि बंगाल के जो शुभ कार्य होते हैं वहाँ पे हम, वहाँ पे कौन सी ध्वनि की जाती है, तो उलू उलू जो है ध्वनि की जाती है और शंख ध्वनि जो है वो वहाँ पे बजाई जाती है। शंख जो है हम लोग वहाँ पे बजा के ध्वनि करते हैं और वो करने की प्रथा भी वहाँ पे एक तरीके से मानी जाती है। अब यहाँ पे हम संक्रामक रोग के बारे में जानेंगे। जो रोग एक रोगी व्यक्ति से किसी भी माध्यम के द्वारा स्वस्थ व्यक्ति तक पहुँचते हैं उन्हें हम संक्रामक रोग कहते हैं। ये रोग वायु से, किसी रोगी व्यक्ति के संपर्क में आने से, दूषित भोजन या जल से, कीड़े मकोड़े के काटने से या उनसे हमारा शरीर जो है भोजन जो है जल दूषित हो जाए तो एक दूसरे व्यक्ति तक पहुंचते हैं। मतलब एक दूसरे के व्यक्ति के संपर्क में आने से जितने भी जो रोग होते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, एक तरीके से संक्रामक रोग कहते हैं। अब यहाँ पे कह रहा है कि सोते समय हमें मच्छरदानी का प्रयोग किया जाना चाहिए और जिससे कि हम डेंगू, फाइलेरिया, मलेरिया, पीला बुखार, इंसेफ्लाइटिस जो हैं इनसे मच्छरों के द्वारा ये जो रोग पनपते हैं। तो इसीलिए हमें ताज़ा भोजन करना चाहिए, उबला पानी पीना चाहिए और जब भी मतलब बीमार हों आप, और जिससे जो है डायरिया, कॉलरा, खांसी, खुजली आदि जो संक्रामक रोग से बचा जा सकता है। तो आई थिंक यहाँ पे आपके जो वन थर्टी एट पेजेस हैं टोटल वो आपके कंप्लीट हो गए हैं। और आपका जो ये पहला जो वीडियो है अगर आप लोग इसको पसंद करते हैं तभी नेक्स्ट वीडियो में लेके आऊँगा, उम्मीद यही करूँगा। अदरवाइज़ अगर आप लोग पसंद नहीं करते हैं तब भी लेके आऊँगा, क्योंकि बहुत से बच्चों के कमेंट्स होते हैं कि सर कंप्लीट पूरा करवा दीजिए। तो जितने भी बारह जो वीडियोज़ हैं वो बारह के बारह जो बुक्स हैं उनका वीडियो बना करके अपलोड कर दिया जाएगा। और इसमें जो जो इंपॉर्टेंट था मैंने वही डिस्कस किया है, बाकी बहुत ही इसमें कम चीज़ें इंपॉर्टेंट थी तो इसीलिए उतनी चीज़ें मैंने डिस्कस करी हैं। और आई होप लोग आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगेगा। तो अगर फिर भी कोई डाउट रहता है, कोई इसमें कमी रहती है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। ओके, तो ध्यान रखिए, मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.